जय हिंद साथियों, आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार पुलिस के परीक्षा के लिए बीसवां क्लास देखेंगे। इससे पहले हम लोगों ने 19 क्लासों की सहायता से बहुत कुछ कवर किया है। तो यदि अभी तक किसी भाई बहन ने उन सभी क्लासों को नहीं देखा है तो जल्दी से जाइए चैनल पर, सभी वीडियो अपलोडेड है, देख लीजिए, क्योंकि आपके पास अब बहुत कम ही समय बचा हुआ है और आप उसको जल्दी से कवर कर लीजिए अपने सिलेबस को। हालांकि मैं उसके लिए अलग से प्लेलिस्ट भी बना दिया हूँ, तो वहाँ से भी जाकर आप लोग कवर कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग बोटनी यानी वनस्पति विज्ञान, इन्वायरमेंट और इकोलॉजी यानी पर्यावरण एवं परिस्थिति के जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं और उनसे जो प्रश्न पूछता है उसको हम लोग कवर करेंगे, क्योंकि जो आपके बिहार पुलिस का सिलेबस है बाबू उसमें ये भी है और यहाँ से भी आपको पक्का परीक्षा में प्रश्न पूछेगा, तो इसको हम लोग इग्नोर नहीं कर सकते हैं। दो तीन भी सवाल पूछ दिया तो आप समझ रहे हैं, दो तीन सवालों का वेटेज, एक सवाल से लड़के बाहर हो जाते हैं रिजल्ट से, तो हम लोग इसको क्यों छोड़ेंगे। और हालांकि ये बहुत ज़्यादा बड़ा टॉपिक नहीं है, इसे सेलेक्टिव ही क्वेश्चन पूछते हैं, तो हम लोग उसको कवर करेंगे। बाकी मैं कुछ स्लाइड भी लिया हूँ आपको समझाने के लिए, अपना नोट्स भी लिया हूँ, तो ये वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा, लेकिन जितना भी होगा आपको पूरा देखना है और आपको पूरा याद भी हो जाएगा, ठीक ना। तो चलिए हम लोग पहले प्रश्न को देखते हैं, उसके बाद हम लोग धीरे-धीरे सब चीज़ कवर करेंगे। चलिए पहला सवाल है कि जो जड़ का विकास है वो कहाँ से होता है। तो जो बाबू जड़ है यानी रूट है उसका विकास मूलांकुर से होता है। कहाँ से? मूलांकुर से। और वही तना का जो विकास है वो प्रांकुर से होता है। कहाँ से? प्रांकुर से। ये दोनों आपको परीक्षा में पूछता है, आप इसको याद कर लीजिए। बाकी आपको परीक्षा में बाबू जड़ और तना से पूछ देता है कि इसमें से कौन सा रूपांतरित जड़ है, कौन सा तना है, तो इसमें आपको डाउट होगा, तो मैं आपको इस डाउट को आज क्लियर कर दे रहा हूँ। देखिए जड़ में आपको एग्जाम्पल देख लीजिए, शलजम, चुकंदर, गाजर, मूली, स्वीट पोटैटो। कौन कौन? शलजम, चुकंदर, गाजर, मूली, स्वीट पोटैटो। तो इसको कैसे याद करना है बाबू? तो ये जितने भी जड़ होते हैं ना, यानी जो रूपांतरित जड़ होते हैं, मॉडिफाइड रूट होते हैं, इनका जो निचला पोर्शन है वो आपको एकदम चोख टाइप का रहता है। कैसे रहेगा? चोख। चोख मतलब समझते हैं ना, ऐसे यू टाइप का, भी टाइप का, ठीक ना, ऐसे रहेगा। जितने भी जड़ रहेंगे, जैसे कि आप ये सब देखे ही होंगे, जैसे शलजम आपने देखा ही होगा, चुकंदर देखा ही होगा, गाजर और मूली तो सब कोई देखे होंगे, स्वीट पोटैटो भी देखे होंगे। तो इनका जो नीचे वाला पोर्शन रहता है वो आपको कैसा रहता है? एकदम चोख रहता है। तो जो चोख रहेगा वो आपका कौन सा हो जाएगा? जड़ हो जाएगा। यहाँ मैं आपको दिखा भी दे रहा हूँ, देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये आपका गाजर हो गया, ये भी देख लीजिए, ये जितने भी चीज़ें हैं ये आपको जड़ हैं। क्या है? जड़ है, क्योंकि इनका जो निचला पोर्शन है वो चोख है, है ना जी। चलिए अगर वही बाबू चोख नहीं रहेगा तो, तो चोख नहीं रहेगा तो वो आपको हो जाएगा तना। जैसे आलू, प्याज, अदरक, हल्दी, ये चोख नहीं है इसके अंदर। ये मैं याद कराने के लिए आपको ट्रिक बता रहा हूँ, ऐसा कोई इसका, अ, मतलब परिभाषा नहीं है कि जिसका चोख है वो जड़ है। ऐसे आप कंफ्यूज हो जाते हैं ना कि आलू क्या है, प्याज क्या है, अदरक हल्दी में आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो कंफ्यूज नहीं होना, ये तना होता है, ठीक ना। चलिए अब यहाँ तक समझ गए। जैसे देख लीजिए तना का एग्जाम्पल, ये देख लीजिए आपको तना का एग्जाम्पल है ये, ठीक। उसके बाद अगर बात करते हैं बाबू, आपको परीक्षा में तना से भी पूछ देता है कि भूमिगत तना कौन है। तो भूमिगत तना का, अ, कहने का अर्थ ये हुआ कि भूमिगत तना मतलब जो ज़मीन के अंदर है, यानी अंडरग्राउंड, अ, जो है उसको भूमिगत तना बोलते हैं। यानी तना तो ऊपर होता है, लेकिन ये कुछ तना होते हैं जो अंडरग्राउंड होते हैं, यानी भूमि के अंदर होते हैं। तो उसका एग्जाम्पल है बाबू आलू ओल। आलू ओल, अदरक, हल्दी और लहसुन प्याज, इन आपको ये जो छः हैं इसमें दो दो करके पेयर याद करना है। आलू ओल आपको पता ही, अ से आलू है, अ से ओल है, इन दोनों को खाया जाता है। उसके बाद अदरक जो हल्दी है ये आपको मसाले में इनका काम आता है। और लहसुन प्याज है तो ये एक ही जैसा लहसुन प्याज है, ठीक ना। तो देखिए जो आलू ओल है बाबू ये कंद में आता है। क्या है कंद? कंद मतलब जिसका खाने वाला भाग ज़्यादा है, तो आलू ओल आप खा सकते हैं, इसका मैक्सिमम भाग आदमी खा लेता है 99%। आगे है अदरक हल्दी बाबू, जो अदरक हल्दी है इसमें प्रकंद, प्रकंद इसको बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें नोट ज़्यादा होता है, यानी जो गांठ होता है इसमें पता ही आपको, गांठ देख लीजिए, ये गांठ है, ये है आपको अदरक हल्दी में, तो ये आपको हो जाएगा प्रकंद में। और वही लहसुन जो प्याज है बाबू वो सलकंद में आता है, जिसमें थोड़ी जल की मात्रा रहती है, ठीक ना, जल की मात्रा रहती है। तो आपको परीक्षा में पूछता है इसमें कौन कंद है कौन प्रकंद है, तो कंद मतलब जान लीजिए कि कंद मूल जो पहले के लोग खाते थे वनों में जो रहते थे, तो खाद ज़्यादा हो या तो आलू हम लोग ज़्यादा खाते हैं। प्रकंद जिसमें नोट ज़्यादा हो अदरक हल्दी हो जाएगा। और उसके बाद सलकंद में जल की मात्रा हो तो लहसुन प्याज हो जाएगा। तो आप इसको याद कर लेना, ये जो चीज़ें हैं मैंने आपको बताई, ये भूमिगत तना का उदाहरण है। बाकी ये रूपांतरित जड़ है, ये रूपांतरित जड़ भी आपको परीक्षा में पूछता है, जड़ का भी मैंने आपको याद करा दिया। बाकी आगे बढ़ते हैं बाबू, कुछ और प्रश्न है, इसको देखते हैं कि हल्दी में क्या पाया जाता है जिस जो कैंसर से बचाता है, तो हल्दी में कुरकुमिन पाया जाता है जो कैंसर रोग से बचाता है। वही लहसुन में कौन सा गंधक के कारण गंध आता है, तो बाबू एलासिन के कारण, एलासिन गंधक के कारण गंध आता है। प्याज काटते समय किसके कारण आंसू आता है, तो सल्फोनिक एसिड के कारण। कौन सी? सल्फोनिक एसिड के कारण। वही आलू में सर्वाधिक क्या पाया जाता है, तो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। और आलू का जो हरा रंग है वो सोलिन के कारण होता है। किसके कारण? सोलिन के कारण। ये जितना भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है क्वेश्चन मैं उसी को लिया हूँ, ठीक ना। हालांकि बोटनी और जो इकोलॉजी है और इन्वायरमेंट है, इन्वायरमेंटल साइंस है, ये अपने आप में बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, लेकिन जो आपको परीक्षा में प्रश्न पूछेगा उसी को मैंने यहाँ कवर किया है। आगे देख लीजिए, पत्तियों में क्लोरोफिल पाया जाता है, आपको पता है, जो कि जिसके कारण आपका पत्तियों को जो रंग होता है वो हरा होता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, रंध्र स्टार्च को किस में बदल देता है, तो रंध्र जो है यानी जो स्टोमेटा है वो आपको स्टार्च को ग्लूकोज में बदल देता है। तो परीक्षा में बार बार पूछता है, तो इसको याद कर लेना है। अगला सवाल है, किसकी कमी के कारण पत्तियाँ कीटभक्षी हो जाती हैं बाबू, तो नाइट्रोजन की कमी के कारण। नाइट्रोजन की कमी के कारण आपको पत्तियाँ जो है कीटभक्षी हो जाती हैं। अगला सवाल है कि पत्ते की अनुपस्थिति में भोजन का निर्माण कौन करता है, तो अगर मान लीजिए पत्ता नहीं रहेगा पेड़ में, जैसे कि आप पतझड़ में देखते होंगे कि पत्ता झड़ जाता है, तो आपको पता ही है कि भोजन का निर्माण पता ही करते हैं आपको प्रकाश संश्लेषण की सहायता से। तो जब पता ही नहीं रहेगा तो भोजन का निर्माण कौन करेगा, तो बाबू उस, उसमें आपको तना करेगा। कौन करेगा? तना। अगला सवाल है कि बीजों के अंकुरण के लिए कौन सा हार्मोन जरूरी है, तो बीजों के अंकुरण के लिए आपको जिब्रेलिन हार्मोन जरूरी है, ठीक ना। तो यहाँ तक मैंने कुछ सवालों को आपको बताया। उसके बाद चलिए अब हम लोग स्लाइड को देखते हैं, वहाँ से भी हम लोग को कुछ कवर करना है। जैसे देखिए आपके परीक्षा में फूल से पूछता है कि इसमें कौन सा मादा भाग है, कौन सा पुरुष भाग है। फ्रूट से भी पूछता है कौन सत्य फल है, कौन असत्य फल है, तो इसको हम लोग कवर कर लेंगे इसमें, ठीक ना। परेशान नहीं होना है, आप बस वीडियो को शुरू से लेकर अंत देखिए, आपको याद भी हो जाएगा। हालांकि इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम पर दे भी दूंगा, तो, तो वहाँ से भी जाकर आप लोग कवर कर सकते हैं। देखिए जो फ्लावर है बाबू, फ्लावर का जो मुख्य रूप है, मतलब इसका जो काम है आपको प्रजनन के माध्यम से फल का निर्माण करना, ठीक ना। ये आपका पौधे का जनन अंग होता है और ये प्रजनन के माध्यम से फल का निर्माण करता है। देखिए जो फूल है यानी फ्लावर है, इसके जो पार्ट है इसको हम लोग देख लेते हैं बाबू। देखिए ये जो आपको डंटिया रहता है, हम लोग डंटी जो जिसको पकड़ के गिफ्ट गिफ्ट देते हैं लड़की को, देते हैं ना आप जब आता है वैलेंटाइन डे तो, तो इसको हम लोग पेसियोल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वृंत बोलते हैं। ये सहारा देने वाला भाग है, यानी जो फूल को सहारा देता है कौन सा देता है? वृंत। और जिस पे पूरा पूरा भार रहता है उसको हम लोग पुष्पासन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पुष्पासन बोलते हैं। बाकी ये पार्ट में नहीं आता है, ठीक ना, ये भाग में नहीं आता फ्लावर का, ये बाहरी चीज़ें हैं सब। तो इसको याद कर लेना है कि संपूर्ण जो भाग है फूल का वो किस पर रहता है? पुष्पासन यानी थैलेमस पर रहता है। अगर वही बात किया जाए बाबू कि सहारा देने वाला भाग कौन सा है, तो वृंत है। कौन सा है? वृंत है, ठीक ना, इसको आपको याद करना है। बाकी भाग देखते हैं तो इसके चार भाग होते हैं। बेसिकली आपको फ्लावर के यानी फूल के कितने भाग होते हैं? चार भाग। एक होता है बाह्य दलपुंज। बाह्य दलपुंज ये है जो कि जो थैलेमस के बाहरी तरफ से चारों तरफ से घिरे रहता है, यानी जब कली अवस्था में फूल रहता है, जब कली अवस्था में फूल रहता है तो उसकी सुरक्षा प्रदान करता है, और ये हरे रंग का होता है, इसलिए ये प्रकाश संश्लेषण भी करता है, ठीक ना। कली अवस्था में प्रकाश संश्लेषण कौन करता है? तो ये। और जब ये फूल बड़ा हो जाएगा यानी इसका विकास हो जाएगा तो ये आपस लटक जाता है, आप देखे ही होंगे, ठीक ना। तो ये हो जाएगा बाह्य दलपुंज। उसके बाद एक होता है दलपुंज। दलपुंज हो जाता है जो कि अलग अलग रंगों का होता है, तो जो बेसिकली फूल का जो दलपुंज है इसी को सूंघा जाता है, और जो रंग बिरंगे फूल होते हैं यानी अलग अलग रंग होते हैं, ये दलपुंज के ही कारण होते हैं, ठीक ना। उसके बाद एक होता है बाबू आपको पुमंग, कि जो कि पुष्प का नर भाग होता है, और एक होता है जायांग जो कि पुष्प का आपको मादा भाग होता है। तो ये चारों चीज़ आपको याद करना है। बाह्य दलपुंज मैंने आपको बता दिया, हरे रंग का होता है जो प्रकाश संश्लेषण भी करता है। दलपुंज बता दिया जो रंग बिरंगा होता है, अलग अलग कलर का होता है, जो कि आपको सूंघा जाता है और कीटों का परागकण के लिए यही आकर्षित करता है। पुमंग इसका पुरुष भाग हो गया और आपका मादा भाग कौन हो गया? जायांग। कभी कभी परीक्षा में आपको पुरुष और मादा से भी पूछ देता है बाबू, तो यहाँ देख लीजिए, मैं आपको अच्छे से समझाने का यहाँ प्रयास कर रहा हूँ, आप समझ भी जाइएगा। ये देखिए, मान लीजिए ये कोई फूल है, तो ये जो फूल में ये जो थैलेमस के पास ये जो पार्ट है ना, ये लोटा लोटा के समान, इसको ओवरी बोलते हैं, अंडाशय। ये मादा भाग है, ये जयांग देखिए, ये मादा भाग का मैं बता रहा हूँ, पुष्प का फीमेल भाग। तो ये देखिए सबसे पहले अंडाशय यानी जो लोटा का समान है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं? अंडाशय, ठीक। उसके बाद उसके बाद ये जो अंडाशय ऊपर तक गया है, ये यहाँ तक, इसको हम लोग बोलते हैं वर्तिका। क्या बोलते हैं? वर्तिका। और वर्तिका का सबसे लास्ट वाला पार्ट यानी सबसे ये इसका जो कगार वाला भाग है, इसको वर्तिकाग्र बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वर्तिकाग्र। अगर इंग्लिश में बोला जाए तो ovary style stigma, ovary style stigma, ठीक ना। यहाँ तक I hope समझ रहे होंगे। जो मादा का मादा भाग है यानी फूल में, पुष्प में जो मादा भाग है, वो परीक्षा में आपको पूछता है कि कौन सा इसमें मादा भाग नहीं है, कौन है, तो आपको इसको याद कर लेना है बाबू। कैसे? तो सबसे नीचे हो जाएगा आपको क्या हो जाएगा, तो सबसे नीचे आपको हो जाएगा, मैं एक बार फिर से समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, सबसे जो नीचे है ये वाला पार्ट है वो हो जाएगा ओवरी यानी अंडाशय है। उसके बाद ये वाला जो पार्ट आगे तक गया है ये हो जाएगा वर्तिका, यानी ये जो गया है। उसके बाद सबसे लास्ट यानी कगार वाला भाग वर्तिकाग्र हो जाएगा। ये जो तीनों पार्ट है यानी ओवरी स्टाइल स्टिग्मा यानी अंडाशय, वर्तिका, वर्तिकाग्र, ये जो है आपका फूल का फीमेल पार्ट है, ठीक। उसके बाद अगर बात की जाए मेल पार्ट का, यानी जो पुमंग हम लोगों ने बोला था और उसको जायंग बोला था, तो पुमंग का भी तीन भाग होता है। कौन कौन सा भाग होता है बाबू पुमंग का, उसको भी हम लोग देख लेते हैं, इसमें कवर कर लेते हैं, इसलिए कि यहाँ से भी आपको परीक्षा में प्रश्न पूछता है। तो देखिए पुमंग का एक होता है फिलामेंट। कौन होता है? फिलामेंट, यानी जो ये लंबा वाला नहीं है ये, यहाँ मैं आपको इंडिकेट भी कर दिया हूँ एबीसी से, तो ये जो लंबा वाला है फिलामेंट, यानी इसको हिंदी में पुंकेसर बोलते हैं, तो ये आपको पहला भाग हो गया। उसके बाद परागकोश, ये जो गोल गोल है ये परागकोश हो गया, और इसमें जो गोल गोल जो है ये आपका संरचना का गोल गोल संरचना का, इसमें जो कण भरा हुआ है दाना दाना टाइप का, उसको परागकण बोलते हैं। तो आपको जो पुरुष भाग है, यानी पुरुष का मेल जो भाग है, सॉरी पुष्प का जो मेल भाग है, उसके तीन पार्ट, कौन कौन? पुंकेसर, परागकोश, परागकण। और आपका मादा भाग अंडाशय, वर्तिका, वर्तिकाग्र। तो परीक्षा में डायरेक्ट आपको पूछता है बाबू, तो इसको याद कर लेना और देख लेना है। देख ही लिए कि कितना आसान है ये, यहाँ से अंडाशय, अंडा के आपका आकार का अंडाशय ऊपर गया तो वर्तिका, सबसे लास्ट में हो गया तो वर्तिका आ गया, ये हो गया आपका पुंकेसर हो गया, लंबा वाला भाग और गोल वाला भाग परागकोश, उसमें जो कण भरेगा उसको परागकण कहेंगे। तो आप इसको याद कर लेना है। बाकी आपको परीक्षा में फ्रूट्स भी पूछ देता है, तो फ्रूट्स को भी हम लोग देख लेते हैं बाबू। तो देखिए जो फ्रूट है यानी जो फल है, इनका निर्माण जो होता है अंडाशय में होता है। कहाँ होता है? अंडाशय में। अंडाशय मैंने अभी आपको बताया, अंडाशय ये जो लोटा के आकार का है, इसी में बाबू इसका निर्माण होता है और ये बेसिकली निषेचन के फलस्वरूप बनते हैं, ठीक ना। तो आपको परीक्षा में पूछता है कि निषेचन के आधार पर कौन सत्य फूल है, कौन सत्य फल है, सॉरी फूल नहीं फल है, तो उसको कैसे याद करेंगे? देखिए सत्य फल किसको कहेंगे? जिनका निषेचन बाबू अंडाशय में हुआ रहेगा, ठीक ना, यानी जो है इनका निषेचन अंडाशय में हुआ रहेगा, जिसमें आम, जामुन सब आते हैं, यानी 95% जो फल है वो आपको सत्य फल आते हैं। लेकिन परीक्षा में सत्य नहीं पूछता है, परीक्षा में मैक्सिमम आपको असत्य या कूट फल पूछता है, जिसको फाल्स इंग्लिश में बोलते हैं, जिसका जो आपको निषेचन हुआ रहेगा बाबू वो पुष्पासन में होगा। कहाँ? पुष्पासन में, यानी अंडाशय में छेद होने के कारण जो परागकण है और अंडा है वो पुष्पासन में आकर निषेचन कर लेता है, जिसका सबसे ज़्यादा आपको एग्जाम्पल है सेब, यानी सेब के बारे में आपको बार बार परीक्षा में पूछता है। सेब, अनानास, कटहल, नाशपाती, ये सब आपको याद कर लेना है, ये सब असत्य फल है यानी कूट फल है, ठीक ना। आई होप आप इस बात को समझ रहे होंगे। निषेचन के आधार पर तीन प्रकार का होता है। एक अनिषेच होता है बाबू, अनिषेच मतलब कोई विशेष प्रक्रिया नहीं होती है, जब आप फूलवे उल्टा हो जाएगा तो उसका निषेचन जब आपको वर्तिकाग्र पे ही हो जाता है, ठीक ना, जिसका क्या एग्जाम्पल आपको केला, अंगूर। तो यहाँ से आई होप आप समझ गए होंगे निषेचन के आधार पर सत्य फल। एक बार फिर से मैं समझा दे रहा हूँ, जिसका जो निषेचन है अंडाशय में होता है, जिसके एग्जाम्पल आपको आम, जामुन और भी बहुत सारे फल है। 95% फल आपको सत्य फल होते हैं। असत्य यानी कूट फल यानी फाल्स फल जो होता है, इसका जो निषेचन होता है पुष्पासन में होता है। मैंने आपको अभी बताया ना जी, पुष्पासन आप गड़बड़ाइए मत, ये पुष्पासन नहीं पता कि जिसका पूरा बाहर पुष्पासन पर होता है, थैलेमस पर होता है, तो वही हो जाता है, ठीक ना। जब अंडाशय में छेद हो जाता है तो जो ऊपर से परागकण होता है यानी जो पुरुष का भाग होता है, ठीक, वो आकर पुष्पासन में आकर निषेचित कर देता है। तो यहाँ से आप इसको याद कर लीजिए। बाकी जो अनिषेच फल है उसका कोई विशेष प्रक्रिया नहीं होता है, जब फूल उल्टा हो जाता है तो केला वेला का नहीं देखे होंगे, उल्टा और अंगूर का फूल होता है, जो फल भी इनका लगता है, तो वहाँ से आप इसको याद कर लीजिएगा। बाकी निर्माण के आधार पर भी पूछ देता है सरल फल, समूह फल, संग्रथित फल। तो बाबू सरल फल किसको कहते हैं? एक फल से अगर एक एक फूल से अगर एक फल आएगा तो सरल फल, जैसे केला, आम, अमरूद, चावल, गेहूँ, ठीक। अगर समूह फल किसको बोलते हैं बाबू? एक फूल से कई फल। इसके आपको एग्जाम्पल है स्ट्रॉबेरी, रसभरी, मकोह, या आपको परीक्षा में पूछता है स्ट्रॉबेरी कौन सा फल है, सरल फल, समूह फल, संग्रथित फल, तो इसको याद करना है। बाकी जो संग्रथित फल है बाबू, इनके फल के निर्माण में अंडाशय और दलपुंज भी तथा साथ साथ बाह्य दलपुंज भी भाग लेता है, जिससे छिलका मोटा हो जाता है। जैसे कटहल हो गया, अनास हो गया, सातुत हो गया, ये सब का आपको पता ही है कि छिलका जो है मोटा हो जाएगा। तो इसके जो फल के निर्माण में अंडाशय भी भाग लेता है, दलपुंज भी भाग लेता है और बाह्य दलपुंज सब छाप लेता है, इसलिए इसको संग्रथित फल बोलते हैं। तो I hope इस चीज़ को आप समझे होंगे। बाकी फल से एक चीज़ और देख लीजिए, फल के खाने वाला भाग भी आपको परीक्षा में पूछ देता है। लीची का कौन सा भाग खाते हैं तो एरिन खाते हैं, सेब और नाशपाती का पुष्पासन खाते हैं, धार नारियल का भ्रूण कोष खाते हैं, अनार का टेस्टा खाते हैं। अनार हम लोग मान लीजिए कि कहीं गए दुकान पर टेस्ट करने तो यहाँ से इसको याद कर लीजिएगा। संतरा नींबू का कौन सा खाते हैं तो बाबू जूसी है, संतरा नींबू का जूस बनाते हैं तो इसको कोरिलेट कर लीजिएगा। कटहल अनाज का बाबू पुष्पक्रम या फलपत्र खाते हैं। अंगूर अमरूद टमाटर का संपूर्ण भाग खा जाते हैं। आम पपीता का बाबू मध्य फल भी खाते हैं, ठीक ना, उसका वो छोड़ देते हैं जो होता है जो गुठली होता है आम का उसको छोड़ देते हैं, ठीक ना, यानी मध्य फल भी दिखाते हैं। तो आपको मैंने यहाँ पे फल भी कंप्लीट करा दिया। परीक्षा में आपको यही पूछता है और आप इसको याद कर लेना है आपको, ठीक, परेशान नहीं होना। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे और कुछ देखते हैं। परीक्षा में बाबू इसको ये भी पूछता है कि कॉफ़ी कहाँ से प्राप्त होता है, चाय की प्राप्ति किससे होती है, कपास की प्राप्ति किससे होती है, तो इसको भी हम लोग इस वीडियो में कवर कर लेते हैं और कुछ हद तक मैं आपको ट्रिक से याद कराने का कोशिश भी कर रहा हूँ। जैसे देखिए सिनकोना की जो छाल है बाबू, जो सिनकोना की छाल है इससे क्या प्राप्त होता है तो कुनैन, ठीक ना, सिनकोना की छाल से कुनैन प्राप्त होता है, जिससे मलेरिया की दवाई बनती है, मलेरिया की दवाई बनती है। मुलेठी की जड़ बाबू जो है उससे गला साफ होता है। ब्राह्मी की जड़ से बाबू आपको मेमोरी पावर बढ़ता है। सर्पगंधा के प्रयोग से बाबू सांप का जहर निष्क्रिय होता था। ये जो चारों हैं ये आपको अपने से याद हो जाएगा। सिनकोना की छाल से कुनैन आप सुने ही होंगे। मुलेठी की जड़ से गला साफ हो जाता है। ब्राह्मी की जड़ से मेमोरी पावर, परीक्षा में आपको यही पूछता है सिनकोना की छाल, तो इसको याद कर लेना। बाकी आगे बढ़ते हैं, आगे इंपॉर्टेंट है, आगे है कि जो बाबू कॉफ़ी है वो किस चीज़ से प्राप्त होता है, तो बाबू कॉफ़ी है वो बीज से प्राप्त होता है। और इसको कैसे याद करेंगे तो देखिए जो कॉफ़ी है आप देखते होंगे कि कॉफ़ी जब आदमी बनाता है, डालता है तो वो दाना दाना टाइप का होता है, यानी बीज टाइप का होता है, तो आप इसको याद कर लीजिएगा। बाकी कॉफ़ी में बाबू कैफीन पाया जाता है जो कि नींद नहीं आने देता है। और वही चाय की प्राप्ति आपको पत्ती से होती है। तो कभी भी आप दुकान पर जाते हैं तो आप मांगते हैं भैया चाय पत्ती दे दो, चाय पत्ती, कभी आप ये नहीं कहते हैं कि हमको चाय दे दो, क्या कहते हैं चाय पत्ती दे दो, यानी जो चाय की प्राप्ति होती है पत्ती से होती है, आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं। बाकी चाय में थीन पाया जाता है जो कि थकान नहीं आने देता है। उसके बाद चलिए आगे बात करते हैं, अगला है कपास। कपास की प्राप्ति किससे होती है बाबू, तो कपास की प्राप्ति आपको बीज से होती है। तो कपास आप देखते ही होंगे कि बीज से इसकी प्राप्ति होती है, ये भी आपको याद होगा। बाकी जो बाबू जूट है यानी पटसन है, इसकी प्राप्ति आपको तना से होती है। इसको कैसे याद करेंगे तो जो जूट का बोरा होता है देखते होंगे ना कि काफ़ी मोटा होता है, काफ़ी गर्मी देता है, और जो तना होता है यानी पेड़ों का तना होता है, वो छाल जो होता है तो वो भी आपको बहुत मोटा होता है, खुरदुरा होता है। तो आप इसको कोरिलेट करके याद कर सकते हैं, यानी दोनों जो खुरदरे हैं एक साथ हो जाएंगे बाबू। बाकी दालचीनी की प्राप्ति छाल से होती है, तो इसको कैसे याद करेंगे, देखिए दालचीनी में आपका चीनी आ रहा है, तो मान लीजिए गर्म दूध में आप चीनी डालकर पी लिए, आप पूरा गर्म था दूधवा तो जो जिभिया पर छाला पड़ गया, तो यहाँ से आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं कि गर्म में हम जो दूध है उसमें चीनी डालकर पी लिए तो छाला पड़ गया। बाकी हींग की प्राप्ति बाबू बाबू किससे होती है, तो जड़ से होती है। हींग की प्राप्ति कैसे होती है, जड़ से होती है। लौंग की प्राप्ति कली से होती है, तो इसको कैसे याद करेंगे, देखिए लौंग में लौंग आ रहा है, लौंग मतलब लंबा, और कली मतलब आ रहा है, क्या आ रहा है, कली। एक सेकंड यहाँ मैं फिर से लिख दे रहा हूँ।
हाँ तो देखिए इसमें बाबू लौंग में लौंग आ रहा है, लौंग मतलब लंबा होता है, और कली में काली, इसको समझिए काली। तो देखते होंगे आप जो अफ्रीका की महिलाएं होती हैं या फिर पुरुष होते हैं, बड़े लंबे लंबे होते हैं और बहुत करिया होते हैं एकदम, ठीक ना, एकदम आपको बहुत काले काले होते हैं, ठीक ना। तो आप इसको कोरिलेट कर सकते हैं। बाकी हींग को कैसे याद करेंगे बाबू, तो हींग को आप सिंह समझिए, क्या समझिए, सिंह, ठीक है। याद करने का तरीका है, परीक्षा में आदमी भूल जाता है। आप अभी भले ही याद कर लेंगे, लेकिन परीक्षा में जब चारों ऑप्शन दे देगा ना कि सिंह की प्राप्ति होती है, ऑप्शन में रहेगा जड़, आपको कली, छाल, तना, तो फिर कन्फ्यूज आ जाएगा। इसलिए मैं आपको याद करवा दे रहा हूँ, आप एक बार समझ लीजिएगा तो याद हो जाएगा। तो सिंह याद कीजिए, और सिंह से आपको पता है कि जो बड़े बड़े जानवर होते हैं उनका जो सिंग होता है बहुत मजबूत होता है, जड़ जैसा मजबूत होता है, तो आप वहाँ से कोरिलेट करके याद कर सकते हैं। बाकी मच्छर कॉइल की प्राप्ति पौधे से होती है, और जो आपको नशीले पदार्थ होते हैं बाबू, ये सब मादक पदार्थ, तंबाकू, गांजा, भांगा, इनकी प्राप्ति पत्ती से होती है, ठीक। तो आप इसको याद कर लेना है। बाकी मैंने आपको सब चीज़ याद कराने का कोशिश किया इस वीडियो में। यहाँ पे ये आपको परीक्षा में जो पूछता है मैंने आपको याद करा दिया। बाकी बाबू हम लोग चलिए अब प्रश्नों की तरफ देखते हैं प्रश्न को। चलिए अगला सवाल है कि प्लांट्स यानी जो पादप है इनके आरएनए तथा डीएनए में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो कैल्शियम पाया जाता है। कौन सा? कैल्शियम। क्लोरोफिल में क्या पाया जाता है बाबू? तो बार बार पूछता है, मैग्नीशियम पाया जाता है। क्लोरोफिल में आपको क्या पाया जाता है? मैग्नीशियम पाया जाता है। पदार्थ में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व रहता है? तो आपका पदार्थ में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व रहता है? कार्बन रहता है। कौन सा रहता है? ये भी आपको परीक्षा में बार बार पूछता है, तो इसको भी याद कर लेना है कि पदार्थ में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा तत्व रहता है? कार्बन। उसके बाद हाइड्रोजन रहता है, ऑक्सीजन रहता है, उसके बाद फास्फोरस रहता है। तो हमको बेसिकली आपको कार्बन याद करना है। उसके बाद आगे बात करते हैं कि जो खट्टे फल है ये किस प्लांट फैमिली से संबंधित है? तो बाबू जो प्लांट फैमिली है ये रुटेसी प्लांट फैमिली से आपको जो खट्टे फल आते हैं वो संबंधित है। अगला सवाल है कि जीवात जीवित जीवाश्म किसे कहते हैं बाबू? तो जीवित जो जीवाश्म है वो साइकस को कहते हैं, साइकस को। अगला सवाल है कि जंगल का आतंकी पौधा किसे कहते हैं? तो जंगल का आतंकी पौधा आपको चीड़ के पेड़ को कहते हैं। किसको? चीड़ के पेड़ को। कवक का अध्ययन को क्या कहलाता है बाबू? तो कवक का अध्ययन माइकोलॉजी कहलाता है। दूध के दही के रूप में जमने का कारण क्या है? या हमने नहीं होगा, जमने होगा। जमने का कारण क्या है? तो बाबू लैक्टोबैसिलस। क्या होता है? लैक्टोबैसिलस। पेनिसिलिन की खोज किसने की थी? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने की थी। एफ्लाविस किससे बनता है बाबू? तो कवक से बनता है। ये जितने भी मैंने आपको इंपॉर्टेंट सवाल बताए हैं यही सब आपको परीक्षा में सवाल पूछता है। बाकी आगे देखते हैं। अगला सवाल है कि लाल सागर का लाल रंग किस शैवाल के कारण होता है? तो बाबू वो ट्राइकोडेसियम शैवाल, ट्राइकोडेसियम शैवाल के कारण जो लाल सागर है उसका रंग लाल होता है। अगला है कि शैवाल का अध्ययन को क्या कहते हैं? तो शैवाल का अध्ययन को फाइकोलॉजी बोलते हैं। कछुआ के पीठ के ऊपर कौन सा शैवाल पाया जाता है? तो प्रोटोडर्मा शैवाल पाया जाता है। कछुआ के पीठ पर कौन सा शैवाल पाया जाता है? प्रोटोडर्मा शैवाल पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है लिटमस की प्राप्ति होती है बाबू, तो जो लिटमस की प्राप्ति होती है वो लाइकेन से होती है। लिटमस की प्राप्ति लाइकेन से होती है। प्राकृतिक रूप से फल पकाने में कौन सा हार्मोन काम आता है? तो बाबू एथिलीन। प्राकृतिक रूप से एथिलीन, अगर आर्टिफिशियल रूप से पूछेगा तो एसिटिलीन हो जाएगा, ठीक ना। प्राकृतिक रूप से अगर पूछेगा तो आपको एथिलीन हो जाएगा, और अगर आपको पूछेगा आर्टिफिशियल रूप से यानी कृत्रिम रूप से, हिंदी में कृत्रिम हुआ आर्टिफिशियल मतलब, तो उसमें कौन सा हो जाएगा आपको एसिटिलीन हो जाएगा। चलिए अगला सवाल है। अगला है कि क्लोरोप्लास्ट में स्तंभ समान आकृति होती है जिसे क्या कहा जाता है? तो उसको ग्राना कहते हैं। क्या कहते हैं? ग्राना। चलिए उसके बाद अगला सवाल है कि प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद क्या है? तो बाबू प्रकाश संश्लेषण का अंतिम उत्पाद कार्बोहाइड्रेट होता है, ठीक ना। परीक्षा में ये दोनों चीज़ बार बार आपको पूछता है, इसको याद कर लेना है कि पौधे जल एवं खनिज का परिवहन किसके द्वारा करते हैं? तो जाइलम द्वारा, जाइलम ऊतक द्वारा। देखिए ज से जाइलम और ज से जल, इसको याद कर लीजिएगा। अब बाकी जो बच जाता है वो आपको इसको भोज्य पदार्थ यानी खाना का परिवहन कौन करता है? तो फ्लोएम करता है। कौन करता है? फ्लोएम करता है। तो I hope इस बातों को समझे होंगे। चलिए अब हम लोग स्लाइड को देखते हैं, वहाँ से जो हम लोग का कवर करना है उसको देख लेते हैं। देखिए पादप जगत बेसिकली बाबू आपको पांच भागों में विभा-, आपको विभाजित है। एक होता है आपको थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म। तो इसको जानते हैं जो थैलोफाइटा होता है बाबू, ये सरल शारीरिक संरचना इनकी होती है। इनके उदाहरण याद कर लीजिए, सरल बैक्टीरिया, सॉरी शैवाल बैक्टीरिया कवक, ठीक, इनके जो है शैवाल बैक्टीरिया कवक थैलोफाइटा के अंतर्गत आते हैं। उसके बाद अगर ब्रायोफाइटा की बात की जाए तो ये बाबू पादप जगत का उभयचर है। पादप जगत का उभयचर किसको कहा जाता है? तो ब्रायोफाइटा कहा जाता है। तो इसको आपको याद कर लेना है। इसका उदाहरण आपको हो जाएंगे मार्केसिया मॉस, ठीक। अगर टेरिडोफाइटा की बात की जाए तो बाबू टेरिडो जो फाइटा है इसका आपको प-, पूछता है एग्जाम्पल, तो इसका एग्जाम्पल में एक फर्न याद कर लीजिए, ठीक ना। फर्न आपको एग्जाम्पल में पूछ देगा कि फर्न किसका एग्जाम्पल है, किसका उदाहरण है, तो आपको ये चार ऑप्शन में रहेगा, पांच ऑप्शन में रहेगा, तो आपको टेरिडोफाइटा मार्कर निकल जाना है। बाकी जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म से मैक्सिमम सवाल पूछता है कि जिम्नोस्पर्म में क्या होता है, तो बाबू जो जिम्नोस्पर्म है इसका जो, अ, बीज है वो नग्न अवस्था में रहता है, ठीक ना, ऊपर कोई बाहरी, अ, ढका हुआ नहीं रहता है। तो इसका उदाहरण आपको पाइनस और साइकस है। पाइनस और साइकस आपको परीक्षा में पूछता है, इन दोनों का आपको याद हर हाल में करना है, ठीक ना। कुछ कीजिए चाहे मत कीजिए, इन दोनों को कीजिए, आपको परीक्षा में पूछेगा पाइनस और साइकस, ठीक। जिम्नोस्पर्म। अगर वह एंजियोस्पर्म का बात किया जाए बाबू तो इनका जो एंजियोस्पर्म यानी जो इनके बीज है इसके ऊपर ढका रहता है यानी परत, तो इसका उज-, उदाहरण हो जाएगा आपको बाबू आम, अमरूद, पपीता, जितने भी आपको देखे होंगे तो ये सब इसका उ-, उदाहरण हो जाएगा। तो I hope पादप जगत के भी आप लोग उदाहरण समझ ही गए होंगे। बाकी अब हम लोग बढ़ते हैं, कुछ क्वेश्चन दो तीन देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग, अ, आ जाएंगे अपना एनवायरनमेंट पे, ठीक ना, या हम लोग बोटनी खत्म कर देंगे, दो तीन सवाल है बोटनी से। देखिए अनुवांशिकता के जनक बाबू किसे कहते हैं, तो अनुवांशिकता के जनक आपको मेंडल को कहते हैं, ठीक ना। और आपको बताना है कि मेंडल ने अपना प्रयोग किस पौधा पर किया था। आप पढ़े होंगे टेंथ वेंथ में, अगर आपको पता होगा तो आप जरूर कमेंट करेंगे, नहीं पता होगा तो नहीं करेंगे। अगला सवाल है कि मेंडल के तीन सिद्धांत कौन थे बाबू, तो प्रभाविता का सिद्धांत, पृथक्करण का सिद्धांत और स्वतंत्र आव्यूहन का सिद्धांत, ठीक ना। इसको डीप में नहीं बताया हूँ क्योंकि अगर पूछेगा तो आपको यही पूछ देगा कि स्वतंत्र आव्यूहन का सिद्धांत किसका था, पृथक्करण का नियम किसका है, तो मेंडल, मेंडल का, ठीक ना, मेंडल का। तो यहाँ मैं आपको, अ, बीस मिनट में पूरे बॉटनी को ख़त्म कर दिया, जो भी आपके परीक्षा से, अ, रिलेटेड था, जो भी आपके परीक्षा से यहाँ से प्रश्न पूछ, पूछे जा सकते थे, ठीक। बाकी अब हम लोग बढ़ते हैं अपना इकोलॉजी और इकोसिस्टम को देखते हैं, पर्यावरण एवं परिस्थिति को भी देख लेते हैं बाबू, वहाँ से देख लीजिए। यहाँ से आपको परीक्षा में जो पूछेगा मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए कभी-कभी आपको परीक्षा में पूछता है कि मरुस्थल में जो, अ, पौधा उगते हैं उसको क्या कहते हैं, तो बाबू मरुस्थली पौधा को हम लोग जीरोफाइटिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जीरोफाइटिक। लवणीय जल में जो पौधा उगता है उसको हेलोफाइटिक बोलते हैं। जल में उगने वाले पौधे को हाइड्रोफाइटिक बोलते हैं। आर्द्र भूमि में उगने वाले पौधों को, अ, पौधे को हाइग्रोफाइटिक बोलते हैं। बर्फ में या फिर टुंड्रा टैगा के, अ, यहाँ उगने वाले पौधों को क्या बोलते हैं? मीजोफाइटिक बोलते हैं। चट्टान पर उगने वाले पौधों को लिथोफाइटिक बोलते हैं। तो आप इसको याद कर लीजिएगा, पीडीएफ में है, ये सब आपको देख लेना है। बाकी इस खाद्य श्रृंखला से भी आपको बाबू प्रश्न पूछता है, खाद्य श्रृंखला से यानी फूड चेन से, तो इसको कैसे देखेंगे? देखिए बेसिकली आपको जितने भी ऊर्जा का स्रोत है, मुख्य स्रोत आपको सूर्य है, सूर्य ही ऊर्जा का मुख्य स्रोत है। सूर्य से आपको जो ऊर्जा है वो आपको उत्पाद है, यानी जो प्रोड्यूसर है ये ऊर्जा लेता है, यानी इससे भोजन बनाता है, आपको पता ही है। क्लोरोफिल की सहायता से जो पेड़ पौधे होते हैं इनको उत्पाद बोलते हैं, यही भोजन बनाते हैं। उसके बाद उपभोक्ता आते हैं, यानी कंज्यूमर आते हैं। इसमें भी आपको प्रथम उपभोक्ता में शाकाहारी आते हैं, द्वितीय उपभोक्ता में सर्वाहारी आते हैं, तृतीय उपभोक्ता में मांसाहारी आते हैं, और उसके बाद सबसे आपको अपघटक यानी डिकम्पोजर होते हैं, ठीक ना, जो कि मरे हुए जीव, सड़े हुए चीज़ों को खाते हैं, ठीक। तो यहाँ मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, एक अच्छे से आप समझिए। यहाँ से परीक्षा में प्रश्न पूछता है बाबू कि जो जो सूर्य है ये ऊर्जा का तो मुख्य स्रोत है, यहाँ से आपको जो उत्पाद है इनका भोजन मिलता है सूर्य से, और जो उत्पाद है इनका जो उत्पाद है ये किसको, इनका भोजन कौन करता है बाबू? तो देखिए जो उपभोक्ता, प्रथम उपभोक्ता है यानी जो शाकाहारी है, जैसे कि एग्जाम्पल में बकरी हो गया, सर्वाहारी में मानव हो गया, मांसाहारी में शेर हो गया, तो जो शाकाहारी है यानी प्रथम उपभोक्ता है वो आपको अपना भोजन उत्पाद से लेता है, ठीक ना। और वही सर्वाहारी है बाबू वो अपना भोजन प्रथम उपभोक्ता से भी लेता है और आपको उत्पाद से भी लेता है, और वो जो मांसाहारी है बाबू वो आपको द्वितीय उपभोक्ता से लेता है और प्रथम उपभोक्ता से भी ले लेता है। तो आप इसको अच्छे से समझ जाइए, हड़बड़ाना नहीं है, ये परीक्षा में पूछता है। तो एक बार फिर से मैं आपको समझाने का कोशिश कर रहा हूँ कि जो उत्पाद है वो अपना भोजन सूर्य से लेगा, और जो उपभोक्ता में प्रथम उपभोक्ता है वो अपना भोजन उत्पाद से लेगा, द्वितीय जो उपभोक्ता है वो अपना जो भोजन है प्रथम उपभोक्ता से भी लेगा और उत्पाद से भी लेगा, ठीक ना। यानी एग्जाम्पल से समझिए ना उपभोक्ता उत्पाद क्या है। जो सर्वाहारी यानी जो मानव है वो आपको बक, बकरी को भी खा जाएगा, नहीं खा जाता है, और उसके बाद उत्पाद में, उत्पाद में धान धान गेहूँ को भी खा जाता है। तो आप इसको याद कर सकते हैं। बाकी मांसाहारी जो है बाबू वो तो उत्पाद नहीं खाएगा, मांसाहारी जो जीव होते हैं वो तो उत्पाद को नहीं खाते हैं, यानी जो प्रोड्यूसर को धान गेहूँ नहीं खाते हैं, पेड़ पौधे नहीं खाते हैं। बाकी वो क्या खाते हैं तो सर्वाहारी को खा जाएंगे, यानी मानव को खा जाएंगे, बकरी को खा जाएंगे जो शाकाहारी होता है तो इसको खा जाएंगे। तो आप इसको याद कर लीजिएगा। बाकी जो अपघटक हैं बाबू, अपघटक अपघटक इन चीज़ों को खाते हैं, ये मरे हुए मरे हुए चीज़ों को, सड़े गले चीज़ों को खाते हैं। और इनका जो मल होता है अपघटक का, उसमें नाइट्रोजन की मात्रा होती है, तो जो नाइट्रोजन है यहाँ से आपको बाबू जो उत्पाद है फिर यहाँ से आके उत्पाद ले लेती है, यानी जो ये पेड़ पौधे हैं यहाँ से ले लेती है। तो ये एक चक्र के रूप में हो गया, इसे चक्र के रूप में हो गया ना, तो आप इसी को फूड चेन यानी आपको खाद्य श्रृंखला बोला जाता है। बाकी सर्वाधिक पोषण आपको सर्वाहारी प्राप्त करते हैं, यहाँ से आप देख लीजिए। परीक्षा में आपको पूछता है कि जो स्थल का पिरामिड होता है बाबू वो सीधा होता है, इसको भी देख लीजिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा स्थल में उत्पाद होते हैं, पेड़ पौधा ज़्यादा है, उसके बाद उपभोक्ता है, उसके बाद अपघटक है, यानी सबसे कम अपघटक होते हैं, इसलिए इसका जो स्थल पर पिरामिड है वो सीधा होता है। अगर वही अगर सागर या फिर मरुस्थल की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा सागर और मरुस्थल में अपघटक होते हैं, उपभोक्ता होते हैं, उत्पाद होते हैं, सबसे कम होते हैं, तो सबसे कम उत्पाद होंगे इसलिए इसका उल्टा पिरामिड हो जाएगा। तो आप इसको याद कर लीजिएगा, परीक्षा में पूछता है बार बार। लिंडमान का नियम ये पूछता है बाबू, जो लिंडमान का नियम है ये दस परसेंट का नियम है, जो ये बताता है कि एक दूसरे से जैसे कि उत्पाद से आपको उपभोक्ता में जाएगा, उपभोक्ता से आपको अपघटक में जाएगा, तो ये दस दस परसेंट करके जाएगा, ठीक ना, एनर्जी दस परसेंट जाएगा। ये आपको बेसिकली पूछता है कि दस परसेंट का नियम किसका है, तो लिंडमान का नियम है। तो यहाँ मैंने आपको ये चीज़ कंप्लीट कराया, ये चीज़ आपको परीक्षा में पूछता है तो इसको आप लोग देख लिए होंगे, ठीक ना। उसके बाद चलिए अब हम लोग कुछ प्रश्नों को देखते हैं, उसके बाद फिर हम लोग आगे देखेंगे स्लाइड को, धीरे धीरे ऐसे हम लोग सब चीज़ कंप्लीट करेंगे। चलिए देखिए अगला सवाल है, विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? तो विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया, यानी जो डेवलपमेंट है उसका, ये विकास नाम मत समझ जाइएगा किसी का। तो इसको समझाया किसने बाबू? तो लैमार्क ने समझाया, ठीक ना। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसका है बाबू? तो आपका डी व्रीज का है। उत्पर-, उत्परिवर्तन का सिद्धांत डी व्रीज का है। नेचुरल सिलेक्शन द्वारा ओरिजिन ऑफ लाइफ पुस्तक किसकी है? तो नेचुरल सिलेक्शन द्वारा आपका ओरिजिन ऑफ लाइफ पुस्तक आपको चार्ल्स डार्विन की है। किसकी है? चार्ल्स डार्विन की। ये तीनों चीज़ आपको याद कर लेना, परीक्षा में आपको डायरेक्ट पूछता है। उसके बाद चलिए अब हम लोग, अ, आगे बढ़ते हैं। अगला है बीओडी का फुल फॉर्म क्या होता है बाबू? तो बीओडी का full form biochemical oxygen demand होता है। वायुमंडल में उपस्थित धूलकण को क्या कहा जाता है? तो वायुमंडल में उपस्थित धूलकण को एरोसॉल कहा जाता है। भोपाल गैस त्रासदी घटना कब हुआ था? तो 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। और आपको गैस पूछ देगा तो मिथाइल आइसोसाइनाइड गैस के चलते, ठीक ना। उसके बाद अगला सवाल है कि जापान के हिरोशिमा और नागासाकी पर परमाणु बम कब गिरे थे? तो जापान के हिरोशिमा पर 6 अगस्त को और नागासाकी पर आपको 9 अगस्त को गिरा था, और ये दोनों घटनाएं 1945 में हुई है, ठीक। तो यहाँ तक I hope आप समझे होंगे। उसके बाद हम लोग प्रमुख दिवस देखते हैं। अब ये हम लोग पढ़ रहे हैं पर्यावरण एवं परिस्थिति के जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, ठीक ना। हम लोग फालतू चीज़ नहीं पढ़ रहे हैं, जो चीज़ पूछता है परीक्षा में वही देख रहे हैं। देखिए 2 फरवरी को बाबू विश्व नम भूमि दिवस मनाया जाता है, 21 मार्च को विश्व वन दिवस मनाया जाता है, 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया जाता है, 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, 22 मई को जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, 5 जून को पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, 16 सितंबर को ओजोन परत संरक्षण दिवस मनाया जाता है। तो जितने भी मैंने आपको यहाँ इंपॉर्टेंट दिवस लिखे हैं आपको पर्यावरण से संबंधित, इसको याद कर लेना है। बाकी यहाँ देख लीजिए, भारत में सर्वाधिक जैव विविधता वाला क्षेत्र कौन सा है बाबू? तो पश्चिमी घाट है। भारत में सर्वाधिक जैव विविधता वाला क्षेत्र पश्चिमी घाट है। साइलेंट वैली कहाँ पाया जाता है? तो केरल में पाया जाता है। वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? तो आपको 78% नाइट्रोजन पाया जाता है सबसे ज़्यादा, ठीक। चलिए कुछ लास्ट का स्लाइड है उसको अभी हम लोग देख लेते हैं। लास्ट के स्लाइड में देख लीजिए, आपको यहाँ से परीक्षा में पूछता है उसको हम लोग कवर कर लेते हैं। जल प्रदूषण के बारे में पूछता है कि बाबू कि जल में कौन सा अनावश्यक पदार्थ घुला रहता है जिसके कारण कौन सा रोग होता है। जैसे कि मान लीजिए आपको परीक्षा में पूछ दिया कि अगर जल में लोहा घुला रहेगा तो कौन सा रोग हो जाएगा, तो लीवर सिरोसिस। कॉपर अगर घुला रहेगा तो विल्सन हो जाएगा। पार, और यहाँ पर एच जी मतलब पारा अगर घुला रहेगा तो मिनी माता हो जाएगा। आर्सेनिक अगर घुला रहेगा तो व्हाइट फुट हो जाएगा, यानी खुजली टाइप का हो जाएगा। नाइट्रेट रहेगा तो ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है नाइट्रेट की, नाइट्रेट से। कैडमियम की वजह से आपको इट-, इटाई नामक रोग हो जाता है जो किडनी से संबंधित है। आपको लेड से भ्रूण में समस्या, नवजात शिशु में विकृति हो जाती है, और फ्लोराइड से आपका जो दांत है अब वो काला पीला हो जाता है, ठीक ना, और पीठ में कुबड़ हो जाता है। तो आपको ये जो मैंने चीज़ यहाँ आपको बताया है शॉर्ट में, आप इसको याद कर लीजिएगा कि जो अगर जल में है वो अगर लोहा की मात्रा रहेगी तो लीवर सिरोसिस होने का खतरा है, कॉपर की मात्रा रहेगी तो विल्सन होगा, पारा का मिनीमाता हो जाएगा, आर्सेनिक से व्हाइट फुट हो जाएगा, नाइट्रेट से ब्लू बेबी सिंड्रोम हो जाता है, कैडमियम से इटाई इटाई नामक रोग हो जाता है, लेड से आपको भ्रूण में समस्या हो जाता है, नवजात शिशु में विकृति आ जाती है, और जो फ्लोराइड है बाबू उसमें दांत जो है काला पीला हो जाता है और पीठ में कुबड़ टाइप का हो जाता है। तो ये चीज़ आपको याद कर लेना, यहाँ से आपको परीक्षा में प्रश्न पूछता है। बाकी देखिए जो पर्यावरण संरक्षण से रिलेटेड है बाबू उसको भी देख लेते हैं, वैश्विक स्तर पर क्या हुआ है पर्यावरण संरक्षण के लेकर। तो आपको बेसिकली आपको ज़्यादा याद नहीं करना है, याद करना है बस इसका डेट और कहाँ हुआ है। स्टॉकहोम जो सम्मेलन है बाबू स्वीडन में हुआ है उन्नीस सौ बहत्तर में। पृथ्वी शिखर सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में हुआ है, और इसका जो दस्तावेज का नाम याद कर लेना है एजेंडा 21। उसके बाद अगर बात कीजिए क्योटो प्रोटोकॉल, तो बाबू जो क्योटो प्रोटोकॉल है उन्नीस सौ संतानवे में हुआ है।
और, और इसका जो जापान में हुआ क्योटो अब जगह है, शहर है क्योटो। और ये बाबू किसके लिए हुआ है बाबू? तो सी ओ टू कम करने के लिए। क्योटो जो प्रोटोकॉल है वो सी ओ टू कम करने के लिए हुआ है, ठीक ना, यानी green house green house gas के मामले में हुआ है, ठीक। बाकी जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है बाबू, ये ओजन परत संरक्षण के लिए हुआ है आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। और ये आपको कब हुआ है? तो ओजन उन्नीस सौ सतासी में हुआ है, सोलह सितंबर को ओजन परत आपको संरक्षण दिवस मनाया ही जाता है, मैंने आपको पिछले ही बताया। तो आपको बेसिकली आपको इसमें ज़्यादा याद नहीं करना है, यह सब चीज़ याद नहीं करना है, बस आपको ये याद करना है कि ये कब हुआ है और किस शहर में हुआ है, ठीक ना। और जो भी इसका मुख्य तथ्य था उसको हम लोग देखिए लिए, जैसे कि मान के चलिए एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, स्टॉकहोम स्वीडन में उन्नीस सौ बहत्तर में हुआ था। आपको पृथ्वी शिखर सम्मेलन आपको रियो डी जेनेरियो में होता है, इसका दस्तावेज एजेंडा इक्कीस है, इसको बस याद कर लेना है। बाकी आपको क्योटो प्रोटोकॉल मैंने बताया कि जापान का राजधानी एक जगह है क्योटो, वो सी ओ टू कम करने के लिए यानी ग्रीन हाउस गैस के मामले में क्योटो प्रोटोकॉल हुआ था। और ओजोन परत संरक्षण के मामले में आपको मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हुआ था, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपको भारत के स्तर पर देख लेते हैं क्या हुआ है। तो चिपको आंदोलन आप देखे ही होंगे, उन्नीस सौ पचासी में पर्यावरण एवं वन मंत्रालय से गठित हुआ था। उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण संरक्षण अधिनियम आया था। उन्नीस सौ अट्ठासी में राष्ट्रीय वन नीति आई थी। दो हज़ार दो में जैव विविधता संरक्षण अधिनियम आया था। उसके बाद दो हज़ार दो में ही राष्ट्रीय जल नीति आई थी। दो हज़ार चार में राष्ट्रीय पर्यावरण नीति और दो हज़ार दस में एन जी टी का गठन हुआ था, ठीक। यहाँ मैं आपको वनों से संबंधित अधिनियम भी ले लिया हूँ, जो कि परीक्षा में आपको बार बार पूछता है कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया था, उन्नीस सौ छियासी में, वन्य जीवन संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में, भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस में, वन संरक्षण अधिनियम बाबू उन्नीस सौ अस्सी में। देखिए ये वन जीव है, ये वन संरक्षण है, ठीक ना। तो वन्य जीवों का संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में, जबकि वन का संरक्षण उन्नीस सौ अस्सी में, जैव विविधता अधिनियम दो हज़ार दो में, और वन नीति आपको बाबू उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ अट्ठासी, और उसके बाद भी आपको जैव जो है नीति वो आपको उन्नीस सौ अट्ठासी में आई है, ठीक। चलिए यहाँ मैंने आपको कंप्लीट करा दिया। और एक चीज़ और रह गया, इकोलॉजी रह गया। इवोल्यूशन के बारे में आपको कभी-कभी परीक्षा में पूछ देता है इसमें कौन सा समजात अंग है, कौन सा समरूप अंग है, कौन सा अवशेषी अंग है, तो इसको भी देख लेते हैं। देखिए बाबू जो समजात अंग है, यानी जो समजात अंग है, इसको कैसे याद करेंगे, तो देखिए वैसे जीव के अंश जो जिनकी उत्पत्ति समान है लेकिन कार्य भिन्न भिन्न है। जैसे मान लीजिए कि मानव का भी हाथ है, बाघ का दो हाथ होता है, मानव का भी दो हाथ होता है, चमगादड़ के भी जो पैर होते हैं, मछली का जो फ्लैपर होता है, इनका जो उत्पत्ति है एक समान है लेकिन इनका कार्य भिन्न भिन्न है, है ना जी। और समरूप अंग में क्या होता है कि वैसे जीव के अंग जिनकी उत्पत्ति भिन्न भिन्न होती है लेकिन कार्य समान हो, जैसे कीट के चार पंख है उड़ना है, पक्षी के भी दो पंख है वो भी उड़ते हैं, लेकिन इनकी जो उत्पत्ति है भिन्न है, तो आप इसको याद कर सकते हैं। बाकी जो अवशेषी अंग होता है बाबू, अवशेषी अंग उसको कहते हैं जो किसी काम के शरीर में किसी काम के लिए नहीं रहता, ठीक ना। जैसे कि कर्णपल्लव, जो कान का जो ऊपर वाला हिस्सा है वो किसी भी काम का नहीं है। अपेंडिक्स है, अपेंडिक्स मैंने आपको पढ़ाया डाइजेस्टिव सिस्टम में, वो भी किसी काम का नहीं, जो शरीर पर बाल रहते हैं वो भी किसी काम के नहीं रहते हैं, ठीक ना। तो ये जो फालतू चीज़ें होता है शरीर में उसको अवशेषी अंग बोलते हैं। बाकी इकोलॉजी से भी देख लीजिए, परीक्षा में पूछता है कि इकोलॉजी के कितने घटक हैं, तो दो घटक, जैविक घटक, अजैविक। जैविक में आपको सजीव चीज़ें आ जाएंगे जैसे जीव जंतु, पेड़ पौधा। अजैविक में निर्जीव चीज़ जैसे कि ताप, आर्द्रता, नमी, पर्वत, पहाड़, ये सब आ जाएंगे। उसके बाद आपको पूछता है परीक्षा में इकोलॉजी के जनक, तो हेकल हो जाएंगे। शब्द कौन दिया था, रिटर देते हैं, रिटर ने दिया था सब। तो जो परीक्षा में पूछता है मैंने आपको यहाँ करा दिया। आपको परीक्षा में कभी कभी पूछ देता है कि बाबू इकोसिस्टम किसको कहते हैं, तो वह सबसे छोटी इकाई जिसमें जैव घटक तथा अजैव घटक दोनों साथ रहते हैं उसको इकोसिस्टम बोलते हैं। सबसे छोटा इकोसिस्टम जल का एक बूंद होता है। पृथ्वी का सबसे बड़ा इकोसिस्टम समुद्र होता है यानी महासागर होता है। और स्थल का सबसे बड़ा इकोसिस्टम बाबू घास तथा टैगा वन होता है, ठीक ना। यह स्थल का हो गया और बाकी ओवरऑल पृथ्वी का ही हो गया।
अगर वही नोट, नोट में देख लेते हैं, बायोस्फीयर में नाइट्रोजन के चक्र का कार्य जीवाणु द्वारा किया जाता है, ठीक। तो I hope यहाँ तक आप समझ गए होंगे। ये रहा आपको कंप्लीट जो आपको परीक्षा के सिलेबस के अनुसार जो पूछता है उसको मैंने बता दिया। दो तीन सवाल है उसको भी देख लेते हैं। पूछता है बाबू आपको कि ग्रीन हाउस गैस के बारे में बताइए, यानी जो ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है, जलवाष्प, carbon dioxide, methane, C F C, nitrous oxide, ये पूछ देता है। मैक्सिमम आपको पूछता है ग्रीन हाउस और आपको ओ, ओजोन से पूछता है, ठीक ना। तो, तो हम लोग सबको देखते हैं, जैसे प्रदूषण सबसे ज़्यादा किस गैस से फैलता है बाबू, तो कार्बन मोनोऑक्साइड, उसके बाद सल्फर डाइऑक्साइड, और वही अम्ल वर्षा तो H N O three, sulphur dioxide और नाइट्रस ऑक्साइड, ठीक ना। तो आप इसको याद कर लीजिएगा। बाकी ग्रीन हाउस का ट्रिक आप जानते ही होंगे, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैस इसका ट्रिक है, मीना का जलवा, मीना का जलवा और ग्रीन हाउस गैस, तो उसको लिखना नहीं है, आप याद कर लीजिए। मी से हो जाएगा मीथेन, चलिए मीथेन को टिक मार देते हैं। ना से हो जाएगा नाइट्रस ऑक्साइड, ये भी मार दिए। का से हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड, इसको मार दिए। जलवाष्प से हो जाएगा जलवाष्प, ठीक ना। और आपको एक खाली याद करना है सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। वही अम्ल वर्षा तो मैंने आपको बता ही दिया। और ओजोन में आपको क्लोरोफ्लोरोकार्बन याद करना है, कौन सा याद करना है, सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन याद कर लेना है। तो यहाँ मैंने आपको कंप्लीट करा दिया, ज़्यादा वीडियो लंबा तो नहीं हुआ, जितना भी हुआ यहाँ से जो सवाल पूछता है मैंने आपको समझाने का कोशिश किया। और इसका आपको पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा। और कुछ छूट तो नहीं गया ना, नहीं अब हमको नहीं लग रहा है कुछ छूटा होगा, सब चीज़ मैंने कवर यहाँ पे आपको करा ही दिया है, ठीक ना। हाँ यहाँ छूट गया, देखिए ये छूट गया है, आप इसको देख लीजिएगा। मैं एक बार बता दे रहा हूँ। प्लांट डिजीज भी कभी कभी परीक्षा में पूछ देता है बाबू कि धान का खैरा रोग किसकी कमी से होता है, जो होता है, तो उसको याद कर लेना है। तो देखिए जो मैक्सिमम होता है ना पादपों में रोग, वो कवक की कमी के कारण होता है। अगर मान लीजिए आपको याद नहीं है, अगर परीक्षा में कवक दिया है तो उसको कवक मारकर निकल जाना है, इसलिए कि जो मैक्सिमम रोग है वो कवक के कारण यानी जो फंजाई है उसके कारण होता है, ठीक ना, फंगस के कारण होता है। लेकिन अगर याद है तो मार ही लेना है। जैसे कि मान लीजिए धान का जो खैरा रोग है ये आपको परीक्षा में पूछता है, मक्का में व्हाइट बर्ड रोग है वो जस्ता की कमी के कारण होता है, फूल गोभी और आंवला का भूरा होना बाबू वो बोरॉन की कमी के कारण, नींबू का काला तांबा के कारण, ब्लैक हार्ट रोग जो आलू में होता है वो ऑक्सीजन की कमी के कारण होता है, और शलजम में जो गांठ हो जाता है, मटर में मार्स रोग होता है वो मैगजीन के मैग्नीज के कारण होता है, लीची का पत्ती का जल जाना पोटेशियम के कारण, गाजर में गांठ जो बाबू कैल्शियम के कारण होता है। अब इसको याद ही करना है, ठीक ना, इसको कोई ट्रिक उरिक नहीं है याद कराने का। बाकी विषाणु से होने वाले आप रोग देख लीजिए, तंबाकू में मोज़ेक रोग हो जाता है, आलू में मोज़ेक रोग हो जाता है, भिंडी में ये रोग होता है, बंकी टाइप ऑफ बनाना केला में हो जाता है, पौधे का पत्तियाँ रंग का उड़ जाना ये विषाणु के कारण होता है, और बैक्टीरिया के कारण आपको लोग देख लीजिए गेहूँ का जो टुंडू रोग है जिसमें पत्तियाँ मुरझा जाती है, गेहूँ का करनाल बंट रोग है, और उसके बाद कैंकर रोग है नींबू का, धान का अंगमरिया रोग है, आलू में सैथिल रोग है। तो ये जो भी चीज़ें हैं ये सब बाबू बैक्टीरिया से डिजीज है ना, बैक्टीरिया से रिलेटेड डिजीज है। चलो देखिए प्लांट डिजीज भी मैंने आपको बता दिया। यहाँ मैंने आपका जो सिलेबस है कंप्लीट वो जूलॉजी, बोटनी, इकोसिस्टम, एनवायरनमेंट सब कंप्लीट करा दिया, ठीक ना। उसके बाद अब हम लोग साइंस भी कंप्लीट कर लिए हैं और हम लोग अब क्या देखेंगे तो हो सकता है करंट अफेयर्स या फिर एक क्लास में मैं आपको हिंदी करा दे रहा हूँ। पहले हिंदी करा दे रहा हूँ, हिंदी इंग्लिश जो आ, आपके मन में डाउट बना हुआ है उसको करा दूंगा। हम लोग धीरे धीरे दो चार दिन और आप वेट कीजिए, मैक्सिमम पाँच दिन वेट कीजिए, पाँच दिन में हम लोग कंप्लीट सिलेबस को, को कर लेंगे, ठीक ना। और जो भी मैंने पढ़ाया है बाबू बस उसको आप रिवाइज कीजिए, परीक्षा में पूछेगा तो यही सब पूछेगा, ठीक। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।